दोस्तो आज हम इस वीडियो में आप से सेयर करने वाले हैं गोरिल्ला के वारे में बेहद ही खास जानकारी आज हम आपको बताएंगे इनसान और गोरिल्ला के डियने में कितना फर्क होता है गोरिल्ला का जीवनकाल कितने वर्सका होता है इनके भागने की रफतार कितनी होती है और इनका बजन कितना होता है गोरिल्ला के वारे में और भी बहुत सारी जानकारी तो चलिए शुरू करते हैं स्वागत है आप सभी का हिंदी फैक्टारेन में सबसे पहले हम बात करेंगे गोरिल्ला का जीवनकाल कितने वर्सका होता है इनका बजन और लंबाई कितनी होती है गोरिला का जीवन काल 35 से 40 वर्स का होता है अगर हम गोरिला के बजन और लंबाई की बात करें तो नर गोरिला का बजन 200 किलो गिराम के आसपास होता है बही मादा गोरिल्ला का बजन इन से आदा होता है और इनकी उचाई चार से छे फिट तक होती है अब हम आपको बताएंगे गोरिल्ला के भागने की रफ्तार कितनी होती है और इस विसाल जानवर में कितनी तागत होती है गोरिल्ला के दोडने की रफ्तार करीब 40 किलो मीटर प्रती घंटे के आसपास होती है गोरिल्ला की तागत का अंदाजा लगाना मुश्किल है लेकिन बिसे सग्ग्यों के अनुसार गोरिल्ला में तागत चैसे आठ इनसानों के बरावर होती है को डागत एक साकाहारी डियने में कितना फर्क होता है गोरिला का नजदी की संबंद हम इनसानों से माना जाता है गोरिला और इनसानों का डियने 98% मिलता जुलता होता है गोरिला के मुँ में हम इनसानों की तरह 32 दांत होते हैं और हमारी तरह दो कान भी होते हैं गोरिला के हाथ और पैर भी हम इनसा की तरह होते हैं एक मादा गोरिल्ला को अपने बच्चों को जनम देने में 9 महिने का समय लगता है और ये एक बार में एक बच्चे को ही जनम देती हैं गोरिल्ला के बच्चे जनम के 3 साल तक मा के साथ रहते हैं मादा गोरिल्ला 6-8 महिने तक इनकी देखवाल बहुत अच्छ अबह से करती हैं। एनके 50 पर्सेंट बच्चे दूसरे सिकारी जनवरों का सिकार हो जाते हैं। गोड़िलुना के सरीर पर बालों का रंग पिर जाती के अनुसार अलग-अलग होता है। ज़्यादा तर गोरिल्ला के बाल भूरे होते हैं और जब ये ज़्यादा उमर के हो जाते हैं तो हम इनसानों की तरह इनके बाल भी सपेद होने लगते हैं गोरिल्ला एक बहुत ही सांथ सुभाव के जानवर होते हैं जब कोई इने परिशान करता है तो हम इनसानों की तरह इ नहवी गुस्सा आता है तो ये थी दोस्तो गोरिला से जुड़ी बहुत ही खास जानकारी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल हिंदी फैक्ट आरेन को सब्सक्राइब कर ले